नमस्का दोस्तों आपका हादिक स्वागत है हमारे onlyairway.com के आज के इस YouTube वीडियो में दोस्तों आज एक नए टॉपिक आपके समने पेश है दोस्तों ये डिसकेशन शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग रहे हैं के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने से आपको नए अबडेट्स का पता लगता रहता है तो दोस्तों आपसे आग रहे है कि आप लाइक सब्सक्राइब और शेयर जूरू कर ले और दोस्तों आज का टॉपिक बिना किसी देरी के शुरू करते हैं दोस्ता आज हम सर्वाइकल के बारे में डिस्कुशन करेंगे। काफी बहेंकर दर्द होता है। तो इसके लिए आयरवेद में के अलज़ बताये गाये है कि इसके बारे में आज हम डिस्कुस करेंगे। गर्दन में अगर दर्द है सर्वाइकल का और गर्दन में कड़ापन है तो स्थिति को गंबीर करने वाले प्रमुक लक्षन जो है वो इस तरह से हैं सिर का दर्द, मुखे रूप से पीछे का दर्द, गर्दन को हिलाने वर प्रय गर्दन में कड़क जैसी आवाज आना हाथ बाजू और उंगळियों में कम्जोरी या सुन हो जाना, और व्यक्ति को हाथ और पैरों में कम्जोरी मैसूस होना, चलने में समस्या होना, संतुलन्ख होना, गर्दन और कंदों में अकड़न होना, पानी का ठंडा पैकेट दर्दवाले शेतर पर रखे, अपने तंतर का तक्या लिए हुए सुएं और सर्वाइकल के लिए जो आयरवेदिक उप्चार बताया गए वो इस तरह से हैं इसकी समगरी जो है धतूरे के बीच 15 ग्राम, रेवन चीनी 10 ग्राम, सौट 10 ग्राम, गरम तवे पर फुलाई हुई सफेद फिटकरी 8 ग्राम, इसी तरह से फुला गरम जल के साथ लें, गोली भोजन करने के बाद लेनी है और खाली पेड़े दवन ना लें, कले हुए मैं तीखे भोजन का सक परेज करें और मात्र एक महा में आप इस समय सह से नजात पा सकते हैं, अगर आप इसको प्रॉपर्ली ट्रीप्मेंट को लेते हैं तो, और आयर तो दोस्तों, अगर सर्वाइकल की कुछ प्रॉबम है तो आप भी जरूर करके देखें, आपको निश्यत रूप से इस कहलाब मिलना चाहिए, आप भी करें और आपके जो फीडबेक कमेंट्स आदी हैं, वो हमारे साथ जरूरू शेयर करें